नमस्कार दोस्तों मैं टवी और आप देख रहे हैं अपना साइंस चैनल टवी टेक्निकल स्पेस दोस्तों बीटते दिनों के साथ अब पर्चिवेरंस रोवर के सभी पार्ट्स की एक्टिविटीज और कनेक्टिविटी को चेक करने की परक्रिया तेजी से चलते हुए अपने अंतिम समय में आ गई है और जैसा कि फर्चिवेरंस रोवर के लिए रेड प्लैनेट की सर्फेस पर काफी विजी होने वाला था तो ठीक उसी प्रोसेस को फोलो करते हुए पर्चिवेरंस रोवर की टीम ने इसकी सभी चेकिंग प्रोसेस को कम्पलीट करते हुए 8th March को Perseverance Rover के Robotic Arm की सफल टेस्टिंग की जो अपने आने वाले समय में कई तरह से Mars की सर्फेस पर एहम भूम का निभाने वाला है दोस्तो Perseverance Rover का ये 7 foot long Robotic Arm कई फीचर से लेस है और आपको बता दू तो ये Robotic Arm अपने Maximum Flexibility के साथ Mars के सर्फेस पर 27 mm डाइमीटर का होल करने में capable है जो इसमें लगे drill machine के कारेंड possible हो पाता है साथ ही इसके head पर लगे advance camera की मदद से ये Mars के सर्फेस और rocks की microscopic images capture करके उनका analyzation करने में भी माहिर है दोस्तो अगर इस Robotic Arm के main function की बात की जाए तो इसका main work, Mars के सर्फेस की sample collect करना और उनका investigation करना है साथ ही इसमें लगा sensor किसी भी difficult situation में एहम रोल निभाने में सक्षम है तो दोस्तो आप इसके बाद Ingenuity Mars helicopter के first flight test को लेकर कितने excited है नीचे comment के जरी अवश्य बताए और इस Mars mission के सभी latest update के लिए हमारी Mars mission update playlist को check out करे साथी चैनल को subscribe करना ना भूले आपका धन्यवाद, जय भारत